हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप अपने घर पे अच्छे होंगे और सुरक्षित होंगे। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी एक बहुत ही अपनी जो स्किन है उसके कॉम्प्लेक्शन को फेयर करने के लिए एक ऐसा टिप जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत ज़्यादा सामान की हमारे को ज़रूरत नहीं है। बहुत ही कम क्वांटिटी में इसके लिए सामान चाहिए है और आप देखेंगे कि आप इसको एक वीक के बाद आप अपना स्किन का जो देखेंगे कॉम्प्लेक्शन वो कितना फेयर हो गया है। आप इसको एक बार ट्राई कीजिएगा, लेकिन एक दिन ट्राई करेंगे तो कुछ नहीं होने वाला है। अगर आप इसको एक वीक ट्राई करके देखिएगा और फिर देखिएगा कि आपकी स्किन के ऊपर कितना फ़र्क पड़ा है। उसके बाद आप इसको फिफ्टीन डेज़ कीजिएगा। फिफ्टीन डेज़ के बाद आप अपनी स्किन को देखिएगा कि पहले और अब में कितना ज़्यादा फ़र्क है। तो इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। सबसे पहले इसके लिए जो मैंने है आलमंड जो लिए हैं मैंने, इसको मैंने रात भर पानी में भिगो दिया था और इसको हमने, मैंने इसको उसके बाद क्या किया है, इसको मैंने इनको पीस लिया है। अगर आप चाहें तो इसके जो ऊपर का छिलका है वो निकाल सकते हैं, बट मैंने इसको यूज़ किया है क्योंकि जो आलमंड को हम अपनी स्किन पे यूज़ करेंगे तो आलमंड जो हमारी स्किन को, जो फेयर कॉम्प्लेक्शन को हमारी स्किन को फेयर करती है और जो आइज़ के नीचे कई बार आपने देखा होगा कि पफीनेस हो जाती है तो उसको भी ये रिमूव करती है। और हमारी जो स्कार्स होते हैं और रिंकल्स पड़ जाते हैं तो उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है और उसको ये धीरे धीरे कम करती है। तो इसके अंदर एक इंग्रेडिएंट्स तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ आलमंड का, और दूसरा मैं यूज़ कर रही हूँ मिल्क। मिल्क जो होता है हमारी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर आप इसको डेली पीते हैं तो भी ये बहुत हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है। और अगर हम इसको स्किन पे लगाते हैं तो भी ये हमारी स्किन को, ये हमारी स्किन के जो इवन जो स्किन टोन है उसको ये इवन करता है, हमारी कॉम्प्लेक्शन को फेयर करता है और हमारी रिंकल्स को धीरे धीरे दूर करता है। तो इसके लिए मैंने रॉ मिल्क लिया है, कच्चा दूध लेना है आपने। तो सबसे पहले अगर आपको अपने फेस की क्लींजिंग करनी हो या कुछ करना हो तो अपने फेस को सबसे पहले आप इसके अंदर डिप करें और अपने फेस की क्लींजिंग करें आप इसके अंदर। तो अब मैं आपसे शेयर करती हूँ कि इसको हमने बनाना कैसे है, बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले मैंने इसमें आ, मैंने एक्चुअली में सिक्स जो आलमंड है वो लिए हुए हैं, आपको मैं दिखाती हूँ। इसको मैंने रात भर पानी में भिगो दिया था और अब मैंने इसको पीस लिया है और अब मैं इसके अंदर एक स्पून जो है डालूंगी। आप इसमें देख लीजिएगा कि बहुत ही अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बनना चाहिए। तो इसको अच्छे से हम लोग कर लेंगे मिक्स। और सबसे पहले जब भी आपने अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है तो आपको पता है कि आपने क्या करना है। सबसे पहले हमने अपने फेस को रोज़ वाटर से क्लीन कर लेना है। अगर आप रोज़ वाटर नहीं है तो अभी मैं इसी मिल्क के अंदर इसको कॉटन से ही अपने फेस को जो है क्लीन करूँगी। एक्चुअली मैंने अपने फेस पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, सिर्फ एक लिपस्टिक है, बाकी मेरे फेस पे कुछ भी नहीं है।
तो बिल्कुल साफ़ है। अब मैं इसको अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। तो इसके लिए मैं बालों को कर लेती हूँ पीछे। आपने जब भी इसको यूज़ करना है, आपने इसको रात में यूज़ करना है और रात में यूज़ करने के बाद आप इसको मॉर्निंग तक रहने दे सकते हैं, क्योंकि इससे ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए है। कोई भी स्किन हो आपकी, इससे आपको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और इस तरह से हमने इसको अपने पूरे जो फेस है उसके ऊपर लगा लेना है। आप इसको टू या थ्री डेज़ लगा के देखिएगा और उसके बाद आप मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। हमने इसको पूरी रात रहने देना है। सुबह हमने ल्यूक वार्म वाटर से, बहुत ठंडा पानी ना हो, उससे हमने इसको वॉश करना है। तो ये है, इसको आपने इस तरह से लगा के छोड़ देना है और पूरी रात आपने इसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। आप देखेंगे कि आपकी जो स्किन है धीरे धीरे आपका जो कॉम्प्लेक्शन है वो फेयर होना स्टार्ट हो गया है। अभी आप देखिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ एक वीक से, तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो फेस है पहले से मुझे अपने आप में लग रहा है कि इसमें काफ़ी इफ़ेक्ट हुआ है। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो है ज़रूर यूज़फुल होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।